हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो। अगर आप सभी लोग बढ़िया होना भी चाहिए तो फटाक से कर दो जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब। चैनल पे कमेंट अगर तुम लोग करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहो तो भी कर ही देना। अबे चैनल पे नहीं, मतलब वीडियो पे कमेंट कर ही देना। एक अच्छी सी पंच लाइन मुझे सजेस्ट करो तुम लोग कमेंट में, जिसमें ये वीडियो पे कमेंट ना आए, बाकी पंच लाइन कैसी भी हो चलेगी। मसाला ये वीडियो पे कमेंट होना चाहिए, चैनल पे कमेंट वाला सिस्टम नहीं होना चाहिए। चैनल पे कमेंट कैसे होता है? बाकी आओ हम चलते हैं पिछले एपिसोड पे। तो जो पिछला एपिसोड था वो काफ़ी शानदार था और हम लोगों ने पिछले एपिसोड में बहुत सारे ठरकपन वाले सीन देखे थे भाई, देखे थे देखे थे। अपन लोगों ने देखा हुआ होता है जियान पहुंच जाता है, मतलब ये लोग पहुंच गए होते हैं, स्टार क्लेन के लोग, सी क्लेन के लोग और फ्लेम क्लेन के लोग, ठीक है, फ्लेम डिवाइन क्लेन। जिसके बाद फाइटिंग गॉड अलायंस की एंट्री वहाँ होती है। अब जब फाइटिंग गॉड अलायंस वहाँ पे एंटर होता है तो ऑब्वियसली सबका फटके चौराहा हो जाता है। जो लोअर वर्ल्ड के लोग होते हैं वो तो पहले ही मान लेते हैं कि भाई अब अपन को कुछ भी नहीं मिलने वाला है ना। जिसके बाद हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि बारी आती है फाइटिंग गॉड अलायंस की, एल्डर सभी से प्रणाम प्रणाम नमस्ते नमस्ते कहती हैं और मेन चीज़ जिससे वो नमस्ते कहती हैं वो होता है स्पिरिचुअल यानी साइकिक टीम का डिप्टी लीडर होगा या कि कोई एल्डर, है ना। वो कहती हैं वाह तो आप अभी भी ब्यूटीफुल हैं, हालांकि हैंडसम बोला था उसने, हमने ब्यूटीफुल कर दिया, खैर छोड़ो, वैसे भी साइकिक वर्ल्ड में तो सारी लड़कियां ही हैं ना, तो वो भी लड़की ही होगी, तो लड़की तो ब्यूटीफुल ही होती है। देन हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि वर्ल्ड ओपन हो गया था, तो एल्डर कहती है अब जाओ कौन जाओ इस गुफा के अंदर। और जब सभी लोग चले जाते हैं तो वो जियान को रोकते हुए कहती है जिंदा लौट कर आना, मुझे तुम्हारे अंदर के सी में इंटरेस्ट है। अब किस चीज़ में इंटरेस्ट है वो तो बाद में ही पता चलेगा, बट अभी तो समंदर की ही बात की है, जुआन के अंदर तो बहुत कुछ है। देन हम लोग देखते हैं जो यान कून जाता है, पहुंच जाता है, तो वहाँ पे जॉन लीडर होता है यानी कि सिक्स पैलेस हेवन मास्टर, वो जॉन की बेइज्जती करने के लिए कहता है सभी लोग तीन टीमों में डिवाइड हो जाओ। तीन टीमें डिवाइड होती हैं, जॉन के मात्र सौ लोग आते हैं जॉन को फॉलो करते हुए, बाकी बाइलिंग के पास आते हैं हजार लोग और उसके पास दो हजार। लेकिन फिर भी जॉन अपने सौ लोगों को लेकर ही वहां से निकलता है और कहता है टेंशन मत लो, जब तक मैं जिंदा हूँ कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा पाएगा, क्योंकि जॉन की टीम में कुछ स्ट्रॉन्ग लोग थे, है ना। और इसके बाद ये लोग अंदर फॉरेस्ट की तरफ जाने लगते हैं और एपिसोड मैं वहीं एंड कर देता हूँ। तो ये वाला जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है, जिसके बाद जॉन कहता है लेट्स गो। और जॉन कितना कहते हैं आसपास जो सौ लोग होते हैं तेजी से जंगल की तरफ तेज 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 दौड़ने लगते हैं। ये जो पूरा का पूरा फॉरेस्ट होता है एक मिस्टीरियस ऑरे से भरा हुआ होता है, जिससे सभी लोग काफ़ी फ्रेश फील हो रहा होता है। साथ ही इस एरिया में एंटर होने वाले सभी लोग जितना एपिसोड एपी या बे, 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 क्या बोलते हैं उसको, स्पीड से चल सकते थे उतनी स्पीड से अंदर की तरफ जा रहे होते हैं। यहाँ तक कि सौ प्लस लोग जो जोयान के साथ थे वो भी आगे बढ़ रहे होते हैं। उनकी आंखों में स्टार साइन हो रहे होते हैं और डायरेक्शन को पहचानते हुए सरपट घोड़े की तरह बिना कुछ सोचे समझे अंधी दौड़ में भाग रहे होते हैं। दूसरे जॉन की पावरफुल स्पिरिचुअल पावर के कारण ऑब्वियसली ये काफी सारे खतरों से भी बच रहे होते हैं, चाहे अंधेरा हो या रात, जॉन की स्पिरिचुअल पावर हर टाइम पे बरकरार रहती थी। साथ यहाँ पे जितने भी लोग थे सभी लोग उस रेयर एनर्जी को अब्जॉर्ब करना चाहते थे और इकट्ठा करना चाहते थे, जिसका मतलब था बैटल तो होनी ही है। इसलिए जितना जल्दी हो सके उस जगह पर पहुंचकर एक अधिकारी यानी पहले कब्जा कर लो, ताकि आपके पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो सके। साथ ही चीजों को और रिसोर्सेज को लेने के लिए सबसे स्ट्रॉन्ग चीज जो होती है वो होती है आपकी मुट्ठी, मतलब फाइट। ऑब्वियसली फाइट करके ही आप दूसरों से रिसोर्सेज जीत सकते हो। और ऑब्वियसली भले ही यहाँ पे फाइटिंग गॉड अलायंस की टीम हो, अगर एक बार ये अपनी कमियों को सामने की तरफ लाते हैं तो लोग इनके ऊपर भी अटैक कर सकते हैं। हालांकि फाइटिंग गॉड अलायंस का नाम तगड़ा हो सकता था, लेकिन ऑब्वियसली जब रिसोर्सेस या पावर या पोजीशन की बात आती है तो लोग किसी से भी लड़ने से पीछे नहीं हटते। इसलिए इतनी अच्छी चीज़ों के सामने फाइटिंग गॉड का अलायंस का जो नाम है वो भी काम नहीं आ सकता था, इसलिए कोई भी अपनी कमियों को उजागर नहीं कर सकता था। लेकिन फिर भी फाइटिंग गॉड अलायंस की जो रेपुटेशन थी वो काफ़ी ऊंची थी, इसलिए इन्हें कुछ ना कुछ प्रॉफिट्स तो मिल सकते थे। और लगभग एकदम अंधे इंसानों को रोकने के लिए ये अपने नाम का यूज कर ही सकते थे। साथ ही टीमें कंटिन्यू चल रही जर्नी के साथ आखिरकार ओरिजिन कोई वाले प्लेस की तरफ पहुंच जाती है जो कि मार्क किया गया था। साथ ही यहाँ पे आसपास के पेड़ और पौधे बहुत ऊंचे हो गए थे, इसलिए जॉन को बाकी के आगे की सिचुएशन और पोजीशन को देखने के लिए इनके ऊपर जाना पड़ता है, जिसके कारण इन पेड़ पौधों ने और जंगल ने सबसे ज्यादा देखने के एरिया को रजिस्ट कर दिया था। लेकिन आसपास के एरिया को देखते हुए काफी अलर्ट भी होते हैं, जो देखकर जॉन कहता है सावधान रहो, मुझे बहुत सारे और फील हो रहे हैं, लेकिन ना तो ये इंसान के हैं और ना ही जानवर के। ऑब्वियसली जॉन की स्पिरिचुअल पावर चारों तरफ फैली हुई होती है और जॉन की स्पिरिचुअल पावर जो वाईफाई के नेटवर्क की तरफ चारों तरफ फैली हुई होती है वो हर एक चीज को कनेक्ट करके उससे पूछ सकती थी कि कौन है बे तू। दूसरी तरफ जो यान की बात को सुनकर सभी लोग हिला देते हैं अपना सर और चारों तरफ लगते हैं ये देखने कि कौन है ये जो ये ऑरा फैला रहा है। साथ ही जी काफी हैरानगी के साथ कहती है यहाँ बहुत शांति है और उसकी आंखें सामने के रास्ते को देख रही होती है। रास्ते में हालांकि इन्हें कुछ मैजिकल बीस्ट मिले थे और इनकी साइज तो छोड़ो, पावर भी काफी अच्छी खासी थी, इसीलिए इन लोगों ने उसे उकसाया नहीं था। लेकिन अब यहाँ की चारों तरफ की शांति को देखकर इसे थोड़ा सा अजीब लग रहा होता है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी मॉन्स्टर नहीं था। लेकिन यहाँ पे एनर्जी का कुछ ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं था, ऐसा नहीं लग रहा था कि यहाँ पे कुछ भी है। जॉन भी यहाँ पे थोड़ी सी नाराजगी जताता है, लेकिन मैप पे ऑब्वियसली इसी जगह को मार्क किया गया था जो कि बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए था। जिसके बाद जॉन तुरंत ही ऑर्डर देता है कि दस लोग तुरंत ही अलग से खोजें, साथ ही साथ आप लोग सावधान भी रहिए। साथ ही फाइटिंग गॉड अलायंस में ऑब्वियसली ऑर्डर्स को बिना किसी हिचकिचाहट के फॉलो किया जाता है, इसलिए जोयान का ऑर्डर मिलने के बाद ये लोग तुरंत ही अलग हो जाते हैं और जोयान के बताए हुए काम में लग जाते हैं। साथ ही अलग अलग डायरेक्शन की तरफ दौड़ पड़ते हैं। दोस्तों जोयान ने भी जल्दी से अपनी आंखें एक डायरेक्शन की तरफ मोड़ ली होती है और स्पिरिचुअल पावर से वहां खोजने लगा होता है कि कुछ अजीब तो नहीं है।
हालांकि वहाँ कुछ गलत जॉन को मिल तो नहीं रहा था, लेकिन जोयान के दिल में एक अजीब सी फीलिंग थी कि वो जहाँ देख रहा है वहाँ कुछ तो गड़बड़ होनी चाहिए। इस टाइम पे जॉन के पीछे अभी भी दस प्लस लोग थे। जॉन की वो हल्की सी मुड़ी हुई होती और उसमें सिकन देखी जा सकती थी, जिसको जॉन अपने हाथों को हिलाते हुए कहता है मेरे पीछे आओ। और इतना कहने के बाद जॉन तुरंत ही बाहर निकल पड़ता है और सभी तुरंत ही जोयान को फॉलो करते हैं। और इस एशियन जंगल से गुजरते हुए जॉन के आसपास का एटमॉस्फेयर बदल जाता है। हालांकि यहाँ का जो एरिया था वो ऑब्वियसली जंगल था, लेकिन फिर भी देखा जा सकता था यहाँ बहुत एशियन पेड़ थे जो बहुत बड़े थे। साथ ही जॉन जब इन ट्रीज की छाल पे देखता है तो उसे फील होता है कि इसमें मौजूद जो रुइंस है वो पहले देखे हुए रुइंस के कंपैरिजन में अलग है। इसके अलावा इन रुइंस के चारों तरफ बाहरी किनारों पर एक लाल घेरा बना हुआ था जो काफ़ी कोल्डनेस का एहसास दिला रहा था। इसलिए जॉन को ये तो पता था कि कुछ तो गड़बड़ है बाबू भैया। इसलिए जॉन तुरंत ही सभी लोगों को वापस बुलाता है जो सौ लोग अलग अलग गए थे और सभी लोग से हिलाकर जॉन के पास इकट्ठा हो जाते हैं। साथ ही वो सभी जॉन को बताते हैं कि उन्हें कुछ भी अलग या गलत नहीं मिला है। यहाँ पे जो यान थोड़ा सा चौंका हुआ होता उसे नहीं पता था कि चमकदार सोर्स एनर्जी कहाँ से इकट्ठा हो रही है। साथ ही यहाँ पे कुछ पावरफुल मैजिकल बीस्ट भी इकट्ठा थे। हालांकि रास्ते में जॉन ने कुछ लोगों को मार डाला था। जॉन तुरंत ही कहता है यहाँ पे कोई भी एनर्जी फ्लक्चुएशन नहीं है, लगता है यहाँ पे कोई भी एनर्जी कोई सोर्स नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे कोई पहले आया था या फिर इस मैप के अंदर ही कोई खराबी हो सकती है? जो सुनकर जिया भी अपनी ठुड्डी को सहलाने लगती है और काफ़ी कुछ सोचने लगती है। साथ ही यहाँ पे सोचने के लिए सौ प्लस लोग भी अपना दिमाग लगाने लगते हैं और सावधानी से आसपास देख रहे होते हैं। उन्होंने देखा था ये जगह बिल्कुल वही थी जो मैप में लोकेटेड थी, लेकिन यहाँ पे कोई भी कोई नहीं थी, जिसका मतलब था कि उनकी किस्मत खराब थी। तभी जॉन बात नहीं करता, लेकिन अपने सिर को उठाकर अपने चारों तरफ देखता है बहुत बड़े बड़े एशियन पेड़ों को जिन पर अजीब रन्स बने हुए थे, जिसके बाद जॉन की सोर्स एनर्जी बाहर आती है और वो अपनी हथेली को फैलाते हुए इशारा करता है एक एशियन ट्री की तरफ। और जैसे ही जॉन उसे छूता है हर कोई काफी हैरान था, क्योंकि हर कोई के आसपास बड़े बड़े ट्री थे लेकिन उनमें कुछ भी अजीब नहीं था। और जॉन की इन हरकतों ने सभी को हैरान किया था। हालांकि जैसे ही जॉन की कोई और फ्लेम उस ट्री के नजदीक पहुंचती है, अचानक ही ट्री बुरी तरीके से हिल जाता है, मतलब थोड़ा सा हिलता है। हालांकि ये मूवमेंट केवल बहुत हल्की थी, लेकिन कई लोगों ने इसे देख लिया था, जो देखकर वो तुरंत दिखा ये पेड़ हिल रहा है। और हालांकि जैसे ही सभी ने एक्शन लिया था, अचानक ही पेड़ों के ऊपर आंखें दिखाई देने लगती है और उनकी ब्रांचेस सभी के ऊपर अटैक करने लगती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, न केवल वो ट्री बल्कि आसपास के सभी के सभी हंड्रेड प्लस ट्रीज हिल रहे होते हैं और उनकी तरफ टूट पड़े होते हैं। साथ ही ये ट्री काफ़ी ज़्यादा हार्ड होते हैं और जब ये वेपन से टकरा रहे होते हैं तो बिल्कुल मेटल्स के टकराने जैसी आवाज़ें आ रही होती हैं और चिनगारियाँ उड़ रही होती हैं, जैसे कि स्टील एक दूसरे से टकरा रहा हो। तभी जॉन की फ्लेम भी चारों तरफ फैल जाती है, क्योंकि जॉन भी समझ गया था कि ये ट्री कोई नॉर्मल ट्री नहीं है। साथ ही ये ट्री जॉन की आग का सामना करते हुए भी काफ़ी खतरनाक थे, लेकिन तुरंत ही तुतर बितर भी हो जाते हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा था जैसे ये फ्लेम से डरते हों। जो देखकर जॉन कहते हैं बहुत सारे एशियन ट्री हैं और इनकी पावर भी काफ़ी दबंग है और इनके टेंटिकल जैसी ब्रांचेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग। ऑब्वियसली सभी लोग समझ गए होते कि इनसे निपटना आसान बिल्कुल भी नहीं था।
लेकिन ये फाइटिंग गॉड अलायंस के एलाइट लोग थे, जिसे कहीं भी स्ट्रॉन्ग माना जा सकता था और टैलेंटेड, इसलिए इन ट्रीज के सामने वो भला कैसे हार मान सकते थे या पीछे हट सकते थे। इसलिए इनकी कोई तुरंत ही बहने लगती है और इनके अटैक और भी खतरनाक होने लगते हैं। ये बिल्कुल भी पीछे नहीं हट रहे थे। हालांकि ट्री स्ट्रॉन्ग थे, इतने खतरनाक अटैकों का सामना वो नहीं कर सकते थे। आखिरकार सौ प्लस लोगों की पावर अभी भी स्ट्रॉन्ग थी, इसलिए जल्द ही इन ट्रीज के बीच में दरारें दिखाई देने लगती हैं और ब्रांचेस काटी जाने लगती हैं, जिससे ब्लास्ट होने लगते हैं। जिसके बाद एक चमकता हुआ स्पर्शा दिखाई देता है जो तीन कलर का था और ऑब्वियसली ये थ्री कलर्ड सोर्स एनर्जी थी, जो देखकर जो हर कोई नाराज था उनकी आंखें ग्लो होने लगती है और उनके अटैक की ताकत और पावर और तरीके और भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि उन्हें समझ आ गया था कि एनर्जी को अगर प्राप्त करना है तो इन ट्रीज को डिस्ट्रॉय करना होगा, तो इन ट्री को पेल दिया जाना चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली इन ट्री को डिस्ट्रॉय करने में उन्हें काफ़ी एनर्जी लग रही होती है। कम से कम अभी भी सैकड़ों ट्री थे, साथ ही थ्री कलर सोर्स एनर्जी अभी भी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन जॉन की नज़र में यह पर्याप्त नहीं थी, इसलिए जॉन थोड़ा सा नाराजगी भी जताता है। साथ ही ट्रीज जॉन को लाइव क्रिएचर्स या जिंदा नहीं लग रहे थे, बल्कि जो यान को बल्कि कोई को रखने के लिए एक ऑब्जेक्ट की तरह लग रहे होते हैं और यही एक रीजन भी था कि ये लड़ पा रहे थे। जॉन ने यह भी अंदाजा लगाया था कि ये शायद इन रुइंस के कारण है कि ये लड़ने में कैपेबल हैं। साथ ही ये रुइंस कोई नॉर्मल रुइंस नहीं थे, बल्कि जॉन को लग रहा था ये कठपुतली को कंट्रोल करने के लिए यूज होने वाले रुइंस थे, यानी एक चिप की तरह, जिन्हें बेहद मिस्टीरियस कहा जा सकता था, जो कि निर्जीव चीजों को कठपुतली और पपेट में बदल सकते थे। ये टेक्निक कितनी पावरफुल होगी ये सोचकर ही जॉन काफी हैरान होता है और अपनी आंखों को सिकोड़ लेता है। साथ ही थ्री कलर सोर्स एनर्जी को इकट्ठा करने की जॉन बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं दिखाता, बल्कि वो इन रुइन को आंखों पे कसकर टिका कर देख रहा होता है और कुछ कमियां खोजने की कोशिश कर रहा होता है। लेकिन काफी देर तक सोचने के बाद भी जॉन कुछ भी पता नहीं लगा पाया था, जिससे जॉन इतना अंदाजा लगाता है कि इन रुइंस का जो मालिक होगा वो काफी पावरफुल होगा, इसलिए इन रूल्स को इन रुइंस को इतनी आसानी से नहीं तोड़ा जा सकता। हालांकि फिर भी ये अच्छी बात थी कि अगर इन रुइंस को तोड़ा नहीं जा सकता तो ये तो जानते हैं कि ये रुइंस इस ट्री की लाइफ पावर का सोर्स थे, इसलिए इसे हल करना आसान हो सकता था। साथ ही जॉन की फिगर काफी तेजी से आगे की तरफ निकलती है और अपने सामने की ट्री के अनगिनत ब्रांचेस को काफी स्पीड से तोड़ देती है। साथ ही हर कोई यहाँ पे फाइट कर रहा था और डॉज कर रहा था और जॉन की स्पीड सभी कटीली ब्रांचेस को उड़ा रही होती है, जिसका टारगेट ऑब्वियसली वो था। साथ ही जॉन का टारगेट उस ट्री के रुइंस तक जाने का था, इसलिए जॉन तुरंत ही फियरलेस फायर फिस्ट को कसते हुए अपने सामने दर्जनों फायर लोटस को ब्लास्ट करता है, जिससे खतरनाक फ्लेमें फूट पड़ती हैं जो सीधा इस ट्री की तरफ निकल रही होती है और एक बड़े धमाके की आवाज आती है। और यह एशियन ट्री भी दस फीट पीछे तक हिल गया होता है और फुल नाराज हो गया होता है जो यान के अटैक को खाकर। साथ ही ट्री पहले से काफी स्ट्रांग होता है और लाल हो गया होता है, जैसे पूरी तरीके से चिढ़ गया हो। दूसरे जॉन की भी भौहें चढ़ गई होती हैं और ऐसा लग रहा था कि उसने जो सोचा था वो सही नहीं था। तभी इस टाइम पे जॉन की लेफ्ट आई ओपन होती है और बंद होती है और वो अपनी ओरिजिन कोई को लेफ्ट आई में डालता है, जिसके बाद जॉन की आंखों में अचानक ही अजीब अजीब सर्कल बनने लगते हैं और काफी सारी चीजें बदलने लगती है, जिसके बाद हल्की एक क्लिक की आवाज आती है और जॉन की आंखें चमकते हुए रुइंस में बंद हो जाती है। जिसके बाद जो यान की लेफ्ट आई पर एक रुइन दिखाई देता है जो एशियन ट्री के रुइन की तरह ही होता है। इस टाइम पे एशियन ट्री ने भी हिलना बंद कर दिया था और एक क्षण रुकने के बाद उसकी ब्रांचेस ने भी डायरेक्शन बदल दी थी और उसने बाकी के ट्रीज पर अटैक करना स्टार्ट कर दिया था।
और इस सीन को देखकर सभी लोग हैरान होते हैं। उन्होंने कभी भी उम्मीद नहीं की थी कि एशियन ट्री एक दूसरे के ऊपर अटैक करेंगे। और लकीली ये लोग जॉन को देखते हैं जिसका चेहरा पसीने से तरबतर था, क्योंकि इस टाइम पे जॉन को काफी स्पिरिचुअल पावर का यूज करना पड़ा था, जिससे उसकी सोल काफी थक गई थी। लेकिन क्योंकि अब सौ प्लस लोग थे जो इस ट्री के खिलाफ लड़ रहे थे और ट्री भी एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे थे, इसीलिए जॉन थोड़ा सा रिलैक्स फील कर सकता था। जिसके बाद धीरे धीरे एशियन ट्री हार जाते हैं। साथ ही अपनी आंखों को बंद करने और ध्यान केंद्रित करने के बाद जॉन एशियन ट्रीज को और उनके रुइंस को ओपन करना कन-, और कंट्रोल करना स्टार्ट कर देता है, जिससे इन ट्रीज के रुइंस को उसकी बात मानने के लिए मजबूर होना पड़ता है। और जॉन को हवा में लटका हुआ देखकर हर कोई समझ गया था कि ये ट्रीज की ऐसा बिहेवियर जो यान के कारण है और उनके ऊपर हो रहे अटैक को जो यान ने कंट्रोल किया था और उन्हें बचाया था, इसलिए सभी लोगों के दिल में जो यान के लिए रिस्पेक्ट और बढ़ जाती है। और इस बात को लेकर वो सभी काफी क्यूरियस होते हैं कि जॉन ने आखिरकार ये किया कैसे। साथ ही इस बात के बारे में बात करने की जरूरत ही नहीं थी। यहाँ तक जॉन भी थोड़ा सा हैरान था कि वो इन पेड़ों को कंट्रोल करने में कैसे कैपेबल है। ये उसकी उम्मीद के भी बाहर की चीज थी और ये केवल जॉन की डिवाइन आई के कारण था, ये सच जो यान को उम्मीद थी। जॉन केवल उसके बारे में जानना चाहता था, इसलिए जॉन ने ये ट्राई किया था। उसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि ये आई वास्तव में ऐसा कुछ कर देगी। साथ ही जाहिर सी बात थी कि डिवाइन आई का इफेक्ट जॉन की उम्मीद से भी ज्यादा था और पिछले कुछ दिनों में इस एशियन जंगल के अंदर काफी हलचल हुई थी और जॉन ने केवल औसतन ट्री को कंट्रोल किया था और इन सभी ट्रीज के रेड रुइंस को ग्रीन कर दिया था। साथ ही हर एक ट्री के ऊपर थ्री कलर की साइन होती है जो कोई के अलग-अलग लेवल्स को बताते थे और जैसे जैसे एक एक ट्री को तोड़ा जा रहा था वैसे वैसे एनर्जी भी यहाँ पे मिल रही होती है। जिसके बाद जोयान कंट्रोल किए गए पेड़ों को छोड़ देता है और अपने एक थॉट के साथ रुइंस को ब्रेक कर देता है, जिससे ये नॉर्मल ट्री बन जाते हैं। लेकिन यहाँ पे हलचल ऑब्वियसली बहुत ध्यान अट्रैक्ट करने वाली थी, इसलिए कुछ फिगर्स एक के बाद एक दिखाई देती हैं और लालची आंखों से देख रही होती हैं। साथ ही बेचैन जंगल को देखते उन्हें पता था कि वहाँ जरूर कुछ होगा। साथ ही कुछ लोग यहाँ पे काफी हैरान भी होते कि उन्होंने थ्री कलर्ड रुइंसेड एनर्जी को देखा था। आखिरकार जब वो एंटर हुए थे तो एक दिन के अंदर या तो एक या दो कलर की उन्होंने सोची थी कि उन्हें मिल सकती है, लेकिन थ्री कलर्ड एनर्जी को देखकर सभी के दिल का एक्साइटमेंट बढ़ गया होता है और सभी लोग इसमें हिस्सा पाने के बारे में सोच रहे होते कि शायद इसमें उन्हें भी कुछ पार्ट मिल सकता है।
की नजरों के सामने कई आंकड़े धीरे धीरे आगे की तरफ जाते हैं।
साथ ही जॉन ने ऑब्वियसली उन लोगों के लिए पहरा देने की व्यवस्था की थी जो लोग क्लोज आ रहे थे और उन्हें तुरंत दूर कर दिया था। वो तुरंत कहता है इस जगह की खोज हमारे फाइटिंग गॉड अलायंस द्वारा की गई है, जो कोई भी घुसने की हिम्मत करेगा वो आपको बताएगा कि फाइटिंग गॉड अलायंस कोई ऐसा पर्सन नहीं जिसके साथ खिलवाड़ किया जाना चाहिए। हालांकि सॉन्ग एलोई ने एक डिसाइपल के तौर पर इंटर होने से पहले उसे बार बार समझाया था कि यहाँ पे अंदर जाने के बाद हर किसी के अपने मुद्दे हैं, इसलिए आप ज्यादा ईगोफुल नहीं हो सकते। साथ ही जैसे ये फाइटिंग गॉड अलायंस का नाम सुनते हैं काफी सारे लोगों की नजरें अचानक बदल गई होती हैं। साथ ही उन्होंने ये भी देखा था कि फाइटिंग गॉड अलायंस के डिसाइपल्स की पावर काफी पावरफुल है, इसलिए नॉर्मल लोग इसमें बिल्कुल भी कॉम्पिटिट नहीं कर सकते थे। लेकिन ये चूतिया लोग बिल्कुल हार नहीं मानते, बल्कि ये खबरें फैलाना शुरू कर देते और आधे दिन के अंदर ही कम से कम चारों तरफ और ज्यादा फिगर दिखाई देने लगी थी।
और इन लोगों की प्रेजेंस ने ऑब्वियसली सभी लोगों को काफी उदास फील कराया था और अपने दिलों में कुछ दबाव भी। याद है कि फाइटिंग गॉड अलायंस जैसा नाम भी इन लोगों के दिल की लालच को दबा नहीं सकता था।
लेकिन इसमें अच्छी बात यह थी कि इनमें से ज़्यादातर पावर हाउसेस केवल लो पावर वाले पावर हाउसेस थे, इसलिए ये लोग ओवरलैप नहीं कर सकते थे और इनकी पावर को देखते हुए एकजुट होना इम्पॉसिबल था और लड़ने में एक दूसरे की मदद करना तो और भी मुश्किल। इसलिए जब तक ये सिचुएशन रहती है तो जियान और बाकी के सभी लोग सिचुएशन को सॉल्व कर सकते थे। लेकिन तभी सौ प्लस लोगों का एक फोर्स दिखाई देती है जो जोयान और बाकी सभी लोगों के बराबर थी। ऑब्वियसली फाइटिंग गॉड अलायंस सभी को हेल्पलेस फील कराने के लिए पहले ही काफी था, लेकिन अगर यहाँ पे मिस्टीरियस चीज और इनहेरिटेंस की बात होती है तो कोई भी इसमें खड़ा होने के लिए तैयार होगा और पीछे हटना नहीं चाहेगा। साथ ही जहाँ तक टीमों का नाम तो जन का नाम सुनने के बाद पता लगा ही लेगा कि वे जान पहचान वाली है या नहीं, क्योंकि जन इनमें से काफी सारी टीमों के साथ थाउजेंड बर्ड कॉम्पिटिशन में मिल चुका था। साथ ही ये जो टीम आई थी वो लिंक कॉन्टिनेंट की थी, जो कि थ्री अपर रियलम में से एक थी, जिनके रिसोर्सेज काफी अच्छे थे। लिंग यानी कि साइकिक टीम शायद। और भले ही यहाँ के लोग ज्यादा टैलेंटेड ना हो, लेकिन अपने रिसोर्सेज के साथ ये अभी भी किसी को भी पीछे हटाने में कैपेबल थे। साथ ही इनके आने के बाद ऑब्वियसली बाकी के सभी जो पावर हाउसेस थे वो यहाँ पे कानाफूसी स्टार्ट कर देते हैं। और ऑब्वियसली अगर ये छोटी छोटी पावर हाउसेस भी एक साथ इकट्ठा हो सकते थे तो इनकी पावर भी काफी खतरनाक हो सकती थी, जो जियाना बाकी के लोगों के लिए खतरा पैदा कर सकती थी। साथ ही घने जंगलों के बीच एक के बाद एक आंकड़े बढ़ते जा रहे होते हैं और सैकड़ों लोगों ने जियाना बाकी लोगों को घेर लिया था। किसी की भी सोर्स एनर्जी वीक नहीं थी और सभी लोग इस थ्री कलर सोर्स एनर्जी को ललचाई हुई नजरों से देख रहे होते हैं। तभी सैकड़ों फिगर्स के बीच में अचानक ही सभी सैन सोल्जर्स अलग हो जाते हैं और एक फिगर धीरे धीरे भीड़ से बाहर आती है, जिसने ब्रोकेट गाउन पहना हुआ होता है और उसके कमर के चारों तरफ एक सुंदर बेल्ट लटका हुआ होता है और ये यंग मास्टर की तरह लग रहा होता है। और ये लिंगलू टीम की होती है जो कि अपर रिलम में से एक में से थी और इस टीम को लीड करने वाली ये पर्सन लिंग की होती है और उसका नाम लिंग की नहीं लिंग फेंग हुआन था, जिसे पावरफुल कहा जा सकता है, जिसने थ्री स्टार फाइटिंग गॉड को ब्रेक थ्रू किया था, जिसकी पावर किसी से भी कम नहीं थी। साथ ही यह कॉन्टिनेंटिया की क्लेन रिसोर्सेज से भी समृद्ध था और फाइटिंग गॉड अलायंस के साथ कॉम्पीट करने के लिए यहाँ तैयार था। साथ ही आसपास के लोगों ने तो कानाफूसी स्टार्ट कर ही दी थी और सभी लोग रेडी भी थे कि ये फाइट जरूर होगी, क्योंकि लिंगलू कॉन्टिनेंट की जो रेपुटेशन है वो काफी अच्छी थी। तभी एक बंदा कहता है, लिंगलू टीम के अंदर की ये जो पर्सन लिंकुई है वो काफी टैलेंटेड है फाइटिंग गॉड अलायंस के योहानिस की तरह, और उसका भी काफी अच्छी तरीके से ट्रेनिंग टारगेट किया गया है, इसलिए इस जनरेशन में उसे काफी स्ट्रॉन्ग कहा जा सकता है। हर कोई लिंग फिंग फेंकुआन या कि लिंग कुई को काफी ज्यादा तारीफ भरी नजरों से देख रहा होता है, जो सुनकर तो उसके चेहरे पे एक स्माइल होती है कि उसके पास लोगों को डराने वाली पावर है और अपने औरे से ही वो किसी को भी डरा सकती है। साथियों ने पता चला था कि फाइटिंग गॉड अलायंस की इस टीम को लीड करने वाला person ninth heaven master Jiao Feng था। साथ ही उसने ऐसा जोयान को और ज्यादा चिढ़ाते हुए कहा था और उसके हाव भाव से ऐसा लग रहा था जैसे वो जोयान को बिल्कुल एक चींटी समझ रही हो। तभी सभी लोग कहते हैं नाइन्थ हेवन के नए हेवन मास्टर। कई लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने भी अपने अलायंस में इसके बारे में कुछ चीजें सुन रखी थी। तभी वो कहते तो क्या नाइन्थ हेवन वो नहीं है जहाँ पे सबसे वीक लोग इकट्ठा होते हैं? क्या वास्तव में उनका एक ऐसा मास्टर भी अकेले एक टीम को लीड कर सकता है? और यहाँ पे जो लोग बात कर रहे थे वो ऑब्वियसली एक दो बातें फाइटिंग गॉड अलायंस के बारे में जानते थे। तभी दूसरा बंदा कहता है रुक जाओ, अभी भी नए पैलेस मास्टर जो फैंग की पावर अननोन है।
साथ ही फाइटिंग गॉड अलायंस में उनकी रिपुटेशन भी काफी अच्छी है, क्योंकि जो पर्सन फाइटिंग गॉड अलायंस में अलायंस मास्टर बन सकता है वो कोई नॉर्मल पर्सन नहीं होगा। और कुछ लोग जॉन की तारीफ भी करने लगते हैं। आखिरकार जॉन अगर ज़्यादा पावरफुल नहीं होगा तो कम से कम वीक भी तो नहीं होगा, इसलिए जॉन को कोई भी हल्के में तो बिल्कुल नहीं लेना चाहता था। जो देखकर एक पर्सन तुरंत ही कहता है उस टीम से, फाइटिंग गॉड अलायंस का सबसे लो लेवल का पैलेस मास्टर है वो ब्रदर फेंगुआ, उसकी तुलना क्या ब्रदर फेंगुआ से की जा सकती है? आखिरकार ब्रदर फेंगुआ की पावर टैलेंटेड लोगों के बीच में बुरी नहीं है। वो फाइटिंग गॉड अलायंस लीग के अंदर एक टैलेंटेड और परफेक्ट पर्सन है, उसे योहानेस से क्यों डरना चाहिए जो कि लिस्ट में सबसे नीचे है। और इस टाइम पे लिंग फैन गोवा के बगल का एक पर्सन ऐसा कह रहा होता है जो कि ऑब्वियसली उसकी तारीफ कर रहा होता है। साथ ही ये सुनने के बाद कि जॉन फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर नाइन्थ हेवन का हेवन मास्टर या कि योहानेस था, कई लोग थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं क्योंकि ये लोग ऑब्वियसली फाइटिंग गॉड अलायंस से डरते थे, यहाँ तक कि ये लिंग फेंगुआ से भी डरते थे। लेकिन अगर योहानेस की पावर ज्यादा खतरनाक नहीं है तो ऑब्वियसली ये लोग पीछे नहीं हटेंगे। हालांकि यहाँ पे फिर भी ये लोग फाइटिंग गॉड अलायंस के बारे में ज़्यादा बात नहीं करते, क्योंकि उन्हें एक ही दाव लगाने की हिम्मत की थी कि फाइटिंग गॉड अलायंस को जब भी उन्होंने कभी भी लड़ते हुए देखा था तो अनगिनत फाइट बैटल्स के बाद भी फाइटिंग गॉड अलायंस को उन्होंने सबसे पावरफुल माना था। तभी लिंग फेंगुआ भी स्माइल करता है और यहाँ पे किसी की बात से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था। उसे अपनी पावर पे पूरा अंधा विश्वास था कि वो किसी को भी लपेट देगा। वो तुरंत ही कहता है, हालांकि वो आईने सबसे नीचे है लेकिन वो फाइटिंग गॉड अलायंस से है, इसलिए उसे कम करके नहीं आंका जाना चाहिए। हालांकि उसने अपने मुंह से ऐसा कहा था, लेकिन आंखों से साफ पता चल रहा था कि वो जियान को चींटी समझता है। साथ ही ऑब्वियसली फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर जोयान की जो पावर और चीजें या बातें थी वो बाहर तक नहीं फैली थी, इसलिए आउटर वर्ल्ड में जोयान को ज्यादा लोग नहीं जानते थे, न उसके बारे में ज्यादा पावर के बारे में पता था। उन्हें केवल इतना पता था कि यह बंदा नया नया फाइटिंग गॉड बना है, यानी कि अलायंस लीडर, नाइन्थ हेवन का हेवन मास्टर। और उन्हें लग रहा था कि जॉन केवल लकीली उस पोजीशन तक पहुंच पाया होगा जिसमें लिंग फेंगुआ भी शामिल थी, शामिल था। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, हर कोई क्योंकि सभी कोई लिंगलू पर भरोसा करता है, इसीलिए मैं फाइटिंग गॉड अलायंस के यूएनएस के साथ बैठक करूंगा और अगर वो हमें कुछ सोर्स कोई देने के लिए तैयार है तो हम अग्रेसिव नहीं होंगे। ऐसा कहते हुए फेंग हुआ हंसने लगता है, जो देखकर वो अचानक ही एक बंदा कहता है, क्या होगा अगर फाइटिंग गॉड अलायंस के यूएनएस ने ऐसा नहीं किया तो। ये सुनकर लिंग फेंग हुआ हंसते हुए अपने मुंह के कोने को उठाता है और तुरंत ही कहता है, अगर वो ऐसा नहीं चाहते तो क्या वो वास्तव में सोचते हैं कि फाइटिंग गॉड अलायंस पूरी दुनिया में हावी हो सकता है? इसलिए अगर वो एग्री नहीं होते तो मैं उन्हें बताऊंगा कि इसके एग्री ना होने का मतलब क्या है। और उसकी बॉडी से एक पावरफुल प्रेशर टूट पड़ता है। हालांकि किसी को नहीं पता था कि उसके पास कितने स्ट्रॉन्ग है, स्टार हैं, लेकिन उसका स्ट्रॉन्ग प्रेशर ये बताने के लिए काफ़ी था कि उसकी पावर काफ़ी अच्छी और वो किसी को धोखा नहीं दे रहा। इसलिए सभी लोग अपना सेह लाते हुए तुरंत ही उसके साथ खड़े होने के लिए तैयार हो जाते हैं ताकि उन्हें भी यहाँ पे कुछ मिल सके। तभी लिंग फेंग हुआ यहाँ पे सभी को अपनी राय को व्यक्त करते हुए देखता है तो तुरंत ही सेह लाता है और वादा करता है, हर कोई मेरे संकेतों का इंतजार करते रहेगा और अगर कुछ भी मामला होता है तो हम इस ओरिजिन कोई के लिए बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे। मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि वह समझदार हो सकते हैं जो वर्तमान मामलों को समझते हैं। और इतना कहते हुए लिंग लिंग फेंग हुआ अपने हाथ को हिलाता है और सौ प्लस लोग लिंगलू टीम के उसके पीछे चलने लगते हैं उस एशियन जंगल की तरफ, और वो सीधा ही वहीं आ जाते हैं जहाँ जोयान और बाकी लोग होते हैं। और इसके बाद वो ग्रीड करते हुए कहता है लिंगलू से, लिंग फेंग हुआ यो हाइनेस फाइटिंग गॉड अलायंस को मिलने के लिए इनवाइट करता है। साथ ही इसकी जो आवाज़ थी वो काफ़ी तेज गड़गड़ाहट की जैसी होती है, जैसे ये जॉन को डरा धमका के अपनी बात मनवाना चाहता हो। साथ ही उसके पास ऑब्वियसली पर्याप्त डराने धमकाने की पावर थी। दूसरी तरफ इस टाइम पे जो यान जो कि ल्यूली ओरिजन कोई ओरिजन कोई को इकट्ठा करने के लिए बिजी था, वो भी थोड़ा सा रुकता और चौंक गया होता है और दूर से आई आवाज को देखता है और अकेले में फुसफुसाते हुए कहता है, लिंगलू ऐसा क्यों लगता है कि यह हर बार होता है? जॉन को उम्मीद नहीं थी कि टीम उसके सामने फिर भिड़ने के लिए आ जाएगी। जॉन को अच्छे से आता कि टेन थाउजेंड वर्ल्ड कॉम्पिटिशन के अंदर भी वो इस टीम से भिड़ चुका था, जिसके सभी लोग जॉन के हाथों मारे गए थे। लेकिन जॉन को उम्मीद नहीं थी कि इतने सालों के बाद ये टीम फिर से उसके गेट के सामने आ जाएगी। जॉन अपनी स्पिरिचुअल पावर का यूज करके फील करता है कि आसपास हजारों लोग हैं और ऑब्वियसली इन सभी टीमों को लिंगलू ने टीम के इस बंदे ने ही अट्रैक्ट किया होगा उसके साथ निपटने के लिए, और ये ऑब्वियसली लूटपाट के लिए की गई मिली भगत थी। तभी जे भी अपने बगल में जॉन की तरफ देखते हुए कोल्ड आई से कहती है, लगता है ओरिजिन कोई को लूटने के लिए मिली भगत करना चाहते हैं। जो देखे जॉन स्माइल करते हुए कहता है, तो क्या हुआ, बास्टर्ड केवल बास्टर्ड है, चाहे कितने भी लोगों के साथ वो फायदा क्यों ना उठाए। क्या हुआ अगर यहाँ हजारों लोग हैं, इन लोगों को केवल अपने चेहरे पर थप्पड़ खाना है। साथ ही जॉन के चेहरे पर कोई भी डर के निशान नहीं होते, न ही पीछे हटने का कोई संकेत। जॉन तुरंत कहता है उन्हें अंदर आने दो, और फाइटिंग गॉड के वो लोग जो रास्ता रोके हुए थे जॉन का ऑर्डर सुनते ही तितर बितर हो जाते हैं और हजारों लोग उस जंगल में घुसते हैं और इन ट्रीज को देखकर उन सभी की आंखें भर आती हैं और वो एक्साइटेड होते हुए कहते हैं, ब्रदर क्या ये फाइटिंग गॉड अलायंस के योहाइनेस हैं? और लैंग फेंगवान जो यान की तरफ देखते हुए उसे ग्रीट करता है। साथ ही वो जैसे ही जॉन को देखता है और जॉन के ऑरे को महसूस करता है टू स्टार फाइटिंग गॉड का, तो उसकी आंखें और भी ज्यादा एरोगेंट हो गई होती हैं। दूसरे जॉन उसकी आंखों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता, बल्कि वो तुरंत ही कहता है बल्कि वो तुरंत ही कहता है थ्री सेंट्रल रियलम्स में से एक है लिंग कॉन्टिनेंट, क्या लकी है, आप मुझे यहाँ सजेशन दे सकते हैं? तभी लिंग फेंग हुआ आसपास के एरिया को स्कैन करता है और कुछ टूटे ट्रीज को देखता है जिनसे ओरिजिन कुई के फ्लक्चुएशन को उसे महसूस हो रहा था, जो अभी भी पूरी तरीके से नष्ट नहीं हुई थी। तो उसकी आंखों में लालच दिखाई देने लगती है और वो तुरंत ही कहता है, योहानेस वास्तव में लकी है, मैं अभी अभी यहाँ पे आया हूँ और बहुत ही अधिक चमकदार कोई मुझे यहाँ पे मिली। मैं सच में अफसोस फील कर रहा हूँ कि यह जगह मुझे पहले क्यों नहीं मिली। जो सुनकर जॉन स्माइल करता है और कोल्ड तरीके से कहता है, बेवकूफ़ी के कारण। जो सुनकर तो लिंग फेंगुआन पूरी तरीके से सन्न हो गया होता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि जॉन उसके खिलाफ कुछ ऐसा कहेगा। उसकी आंखें धीरे धीरे कोल्ड हो जाती हैं और वो तुरंत ही कहता है, योर हाइनेस आपकी प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन बहुत अच्छी नहीं है, इसलिए आपको परेशानी पैदा करने से बचने के लिए अपने दिमाग को लगाना चाहिए और कुछ भी गलत नहीं कहना चाहिए। हालांकि ऐसा व्यवहार अनुचित है, फाइटिंग गॉड अलायंस स्ट्रांग है, लेकिन आपके पास केवल सौ लोग हैं। साथ ही सभी को पता है कि इसे लीड करने वाले योहानेस की पावर सबसे निचले हेवन पर है, जो काफी चिंताजनक है। तो सौ लोगों के मुकाबले हजारों लोग, आप रिजल्ट सोच सकते हैं, आपको कोई भी फायदा नहीं होगा। वो जॉन को डराने के लिए यहाँ क्वांटिटी का प्रॉफिट उठाना चाहता था। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, ये केवल भेड़ों का एक झुंड है जो यहाँ पे इकट्ठा हुआ है, आपको नहीं लगता कि आप भी इनमें भेड़ियों का झुंड बनना चाहते हैं। वैसे भी अगर आप फाइट करना चाहते हो तो आपको ये देखने की जरूरत नहीं कि कौन बड़ा हासिल कर सकता है और कौन नहीं। जोयान को ऐसे डांटते हुए सुनकर तो फेंगुआन काफी ज्यादा नाराज हो गया होता है। जोयान ये सुनते हुए अपने सिर को भी थोड़ा सा ऊपर उठाता है और उसकी भौहें लिंग फेंगुआन से मिलती हैं और वो तुरंत ही कहता है, आपका क्या मतलब है लिंग फेंगुआन? क्या ब्रदर फेंगुआन यहाँ हमें घेरने के लिए स्ट्रेटजी बनाना चाहते हैं? जो सुनकर लिंग फेंगुआन स्माइल करते हुए अपने हाथ को हिलाता है और तुरंत ही कहता है, आपको और मुझे लड़ाई में कोई फायदा नहीं होगा, साथ ही यहाँ पे रिसोर्सेज की कोई भी कमी नहीं है, इसलिए मुझे लगता है योहानिस को फाइट में जाने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे ज्यादातर लोगों के साथ सिचुएशन और प्रॉब्लम वाली होगी। यहाँ पे लिंग फेंगुआन ऐसा लग रहा था जैसे बिल्कुल महान आत्मा हो, अच्छे विचारों के साथ आया हो, जिसे लड़ाई झगड़े में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं, कभी जिंदगी में कोई गलत काम नहीं किया। और उसके ऐसे थॉट को सुनकर जॉन के चेहरे पे एक स्माइल आती है कि वो जोयान से यहाँ पे मांगने के लिए हाथ बढ़ा रहा था, लेकिन देने के लिए मजबूर कर रहा था। दूसरी जी की आंखें तो फुल कोल्ड हो गई होती है और वो तुरंत ही कहती है, वास्तव में तुम्हारा मुंह शेर का है, हमारे योहानिस ने इसे हल करने के लिए कड़ी मेहनत की और आप यहाँ पे आकर फिफ्टी फिफ्टी चाहते हैं, क्यों? सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके साथ बहुत सारे लोग हैं। जो सुनकर तो जैन भी लिंग फेंगवान की तरफ तिरछी नजर से देखता है, जिसका मतलब साफ था कि जिया ने जो कहा वही जो यान कहना चाहता था, लेकिन जिया ने सीधा मुंह पे कह दिया था। दूसरा लिंग फेंगवान जोयान की तरफ देखता है, उसकी आंखें काली पड़ जाती है और वो काफी नाराज होता है। वो तुरंत ही कहता है, ऐसा कहा जाता है कि फाइटिंग गॉड अलायंस के पास इस जगह के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है, तो अगर आप इस इंफॉर्मेशन को हमें दे सकते हैं तो इस मामले को यहीं खत्म किया जा सकता है। और ऐसा लग रहा था इसका गुस्सा अब साथ में आसमान पे हो। तभी जॉन कहता है, क्या होगा अगर मैं दोनों ही बातें ना मानूं? जॉन ये बता सकता था कि लिंग फेंगवान उसकी आइडेंटिटी को जानता है और उसकी पावर को सीधे देखता है, साथ ही उसे एक नॉर्मल पर्सन मानता है जो केवल टू स्टार फाइटिंग गॉड पर है। और ऑब्वियसली सभी टैलेंटेड लोगों के बीच में जिसकी पावर ज़्यादा होती है वो कम पावर वाले बंदे को हमेशा ही लो और वीक नज़रों से देखता है, जैसे कि वो उसके सामने चींटी हो। और यही सेम लिंग फेंगुआन के साथ भी था। सच लिंग फेंगुआन काफी उदास होता है, ऐसा लग रहा था कि जो यान का जो बिहेवियर है उसने उसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की थी कि वो ऐसे बिहेव करेगा। जिसके बाद वो अपनी एनर्जी को शो करते हुए कहता है, अगर यो हाइनेस रेडी नहीं है तो हमारे पास भी कोई ऑप्शन नहीं। अगर आप फाइटिंग गॉड अलायंस की रिपुटेशन और पावर का यूज़ करते हो और नाम का यूज़ करते हो हमसे लड़ना चाहते हैं तो प्रतिष्ठा या पावर कितनी भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, यो हाइनेस को अच्छे से पता होना चाहिए कि एक हज़ार लोगों के साथ सौ लोगों को किसी भी तरीके से नहीं लड़ाया जा सकता। बात कर रहे हो यार, अपने यहाँ तो बोला जाता है पंजाबी में सवा लाख ते एक लड़ावा। भाई सवा लाख के खिलाफ एक को गिना जाता है, यहाँ साला सौ को गिन रहे हो तुम हजार के खिलाफ, जॉन तो ऐसे लंका लगा देगा वो भी अकेले। वो तुरंत ही कहता है, मुझे उम्मीद है कि आप इतना जल्दबाजी नहीं करेंगे, मैं आपको सोचने के लिए टाइम देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि योहानिस ने जितना हासिल किया उससे ज्यादा खो दें, इसीलिए मिल बांट कर प्रॉफिट को उठाना सबसे अच्छी बात होगी। तभी जान कहता है, इसके बारे में सोचने की कोई जरूरत नहीं, मेरे पास इस नाम का कुछ इफेक्ट है। वैसे भी हम वर्ल्ड कॉम्पिटिशन के दौरान मिले थे, लेकिन बैड लक था कि आपके किसी भी टीम के पर्सन के पास कोई भी हड्डी तक नहीं बची। मैं आपको यहाँ पे सलाह दूंगा कि आपको ओरिजिन क्वी के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए, ये सबसे अच्छा होगा। और ये सबसे अच्छा होगा कि आप जितना दूर जा सकते हैं चले जाइए। साथ ही जान की गहरी आवाज के साथ उसके हाथ उसकी पीठ के पीछे होते हैं। दूसरा फेंगुआन हिलने ही वाला था कि जॉन की बातों को सुनकर वो चौंक गया होता है और उसके चेहरे पे एक अजीब सी स्माइल आ जाती है, लेकिन इससे पहले कि बेचारा कुछ बोल पाता जो यान की आवाज आती है। साथ ही यान कहता है अगली बार फ्यूचर में तुम्हें इस बात पे ध्यान देना चाहिए कि तुम इतने लापरवाह ना हो और दूसरे लोगों के एरिया में मत घुसो, क्योंकि इसलिए कि तुम्हें लगता है तुम अनबीटेबल हो और तुम्हें कोई नहीं हरा सकता। जॉन की बात को सुनने के बाद जो यान की बॉडी से उसका ऑरा निकलने लगता है और यह बिल्कुल एक मैग्मा की तरह फूट गया होता है, जो एक काफी गर्म ऑरा होता है, जिसे देखकर तो लिंग फेंगुआन के इंप्रेशन बदल गए होते हैं, क्योंकि उसके आसपास एक फॉर्मेशन क्रिएट हो गए होते हैं और उसने कभी नहीं सोचा था कि जॉन वहाँ एक फॉर्मेशन क्रिएट करेगा। तभी जॉन कहता है थंडर फायर फॉर्मेशन। आसमान काला हो जाता है, जमीन लाल हो जाती है, बीच में इनके पीला हो गया होता है, आसपास का प्लेस पूरी तरीके से कांप रहा होता है। साथ ही आसपास के जो लोग यहाँ पे पहले उससे एग्री थे, वो जब सामने की सीन को देखते हैं वो समझ गए होते कुछ गलत ही सीन है और वो तुरंत ही पीछे हट जाते हैं। ऑब्वियसली ये लोग फट्टू लोग थे जो कि कभी भी किसी के भी सगे नहीं होते, ये केवल अपना प्रॉफिट देखते हैं, इसलिए जैसे ही वो इन्हें प्रॉब्लम में देखते हैं सबसे पहले अपनी फटी को सिलने के लिए पीछे हटते हैं और तितर बितर हो गए होते हैं। और ऐसा लग रहा था कि सीन की लिंग फेंगुआन को पहले से ही उम्मीद थी, लेकिन उसे अब जुआन के फॉर्मेशन का विरोध करने का तरीका खोजना था। तभी आसमान से पावरफुल लाइटिंग उसकी खोपड़े के ऊपर गिरती है। साथ ही लिंगलो टीम जो फाइटिंग गॉड अलायंस से घिरी हुई होती है, उन सभी लोगों के चेहरे डर से भरे हुए होते हैं और वो जान की फॉर्मेशन को तोड़ने के लिए ओरिजिन क्वी का दे दनादन यूज कर रहे होते हैं। तभी यान कहता है मेरे ऑर्डर्स को सुनो, इनमें से किसी को जाने मत दो, लेकिन याद रखना उन सभी की स्टोरेज रिंग को रख लेना। इतना कहने के बाद जॉन कहता है लूट लो। साथ ही fighting god alliance obviously upper realm से रिलेटेड था और उनकी रियल पावर किसी की भी पावर की पावर बैंक लगाने में कैपेबल थी, इसलिए फाइटिंग गॉड अलायंस के सौ प्लस लोग बिल्कुल भी पोलाइट नहीं होते और जान की फॉर्मेशन की तरफ टूट पड़ते हैं, जैसे शिकारी अपने शिकार की तरफ टूट पड़ा हो। साथ ही उन्होंने सभी को मारते हुए उनकी स्टोरेज रिंग्स को छीनना स्टार्ट कर दिया था। दूसरा ऊपर के थंडर बोल्ट्स ने पहले से काफी सारे लोगों की ग्राइंडिंग स्टार्ट कर दी थी। हालांकि यह फॉर्मेशन सौ लोगों को रोकने के लिए अभी थोड़ा सा वीक थी, लेकिन यह हेल्प कर सकती थी। साथ ही जो छोटी मोटी टीमें यहाँ शामिल हुई थी वो तो गायब हो चुकी होती हैं। साथ ही लिंगलू टीम के सौ प्लस लोगों को जिंदा पीटा गया था। जॉन इस टाइम पे फाइट नहीं देखता क्योंकि ऑब्वियसली उसे इस फाइट में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। वो सीधा ही यहाँ पे लिंग फेंग गुआन को ढूंढ रहा था, जिसके बाद जो आयान की तरफ देखते हो वो तुरंत ही कहता मुझे नहीं पता कि आपको खबर कहाँ से मिली, लेकिन अगर आप मुझे काफी वीक समझते हैं तो आपको मैं ये देखने दूंगा कि मैं क्या हूँ। और इतना कहते हुए जान और लिंग फेंग गुआन एक दूसरे से फाइट के लिए निपट जूझ पड़े होते हैं। साथ ही जान तुरंत ही कहता है पर्याप्त जगह दो और फैल जाओ। जो देखा ऐसा तुरंत ही कहता है लोगों के लोग या ये ग्रुप वास्तव में काफी फट्टू थे, वास्तव में मैंने कुछ गलत कैलकुलेशन की, क्योंकि आपने मुझे मौका दिया है, मैं ऑब्वियसली इसका फायदा उठाऊंगा। उसने देखा था सभी लोग को गायब होता हुआ देखकर, लेकिन जो यान को देखते उसके दिल में और भी गुस्सा होता है। लेकिन लिंग फेंगुआन को लग रहा था कि कुछ तो सही नहीं है। साथ ही ऐसा लगता था कि सही में कोई नॉर्मल एरा गैरा नत्थू गैरा फाइटिंग गॉड अलायंस का अलायंस लीडर नहीं बन सकता, मतलब हेवन मास्टर। वो तुरंत ही कहता है फाइटिंग गॉड अलायंस के पास वास्तव में ऐसे हिडन अटैक करने के लिए बिल्कुल भी ग्लोरी नहीं है, क्या आप अपनी रिस्पेक्ट नहीं रखते? वो ऑब्वियसली फॉर्मेशन में फंसा हुआ था और थंडर हेवन फॉर्मेशन जरा सी भी कमजोर नहीं थी।
जिसके कारण इसका इफेक्ट उस पर पड़ रहा था। वो जल भी रहा था और शौक के झटके भी लग रहे थे। उसने कभी भी नहीं सोची थी कि इस यंग लड़के के बारे में वो इतना सोच रहा है। उसने पहले से ही अरेंजमेंट करके रखे हुए होंगे एक फॉर्मेशन के। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करते हैं, क्योंकि इनकी फाइट तो अपन इस एपिसोड पे एक्सप्लेन कर नहीं पाएंगे और वीडियो भी काफी लेट हो चुका है लाइव के चक्कर में। तो टाटा बाय बाय, मिलता हूँ नेक्स्ट एपिसोड में। गुड नाइट थ्री फैमिली।